Hi guys, welcome back to chemical videos. आज की इस वीडियो में देखते हैं ट्रिपल डोर वर्लपूल का Fridge को हम लोग कैसे स्टेप बाय स्टेप क्लीन कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में आता है आइस जोन, जहाँ पे आप आइस या आइसक्रीम वगैरह रखते हैं। सेकेंड पार्ट में हम लोग ऑलमोस्ट हमारे घर के सारे फूड को रखते हैं और थर्ड पार्ट में वेजिटेबल्स रहता है। तो आज आपको मैं दिखाने वाली हूँ ये तीनों पार्ट को आप कैसे क्लीन कर सकते हैं। और साथ ही साथ क्योंकि हम लोग मिडिल क्लास लोग हैं तो हमारे Fridge के ऊपर कुछ एक्सेस सामान ना हो ऐसा नहीं हो सकता है। तो Fridge के ऊपर एंड Fridge का पूरा बाहर का सरफेस को भी आप कैसे क्लीन कर सकते हैं, आज के वीडियो में आप लोग वो भी देखने वाले हैं। क्योंकि आज मैं Fridge को Deep Clean करने वाली हूँ, इसीलिए मैं Fridge का मेन स्विच को ऑफ कर दूंगी। अगर आप बाहर बाहर सरफेस से क्लीन करते हैं उस टाइम पे ज़रूरत नहीं पड़ता है, लेकिन मैं Deep Clean करूँगी आज Fridge को तो मैं मेन स्विच को ऑफ कर दूँगी। मेन स्विच को ऑफ करने के बाद मैं Fridge के ऊपर जितना भी सामान है सबसे पहले मैं उसको हटा लूँगी। और उसको हटाने के लिए मैं सिंपली एक बकेट का यूज़ करूँगी कि मुझे Fridge के ऊपर छोटा मोटा कुछ चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं मेरा बेटे का दवाई है, कुछ मेरा मेकअप एसेसरीज़ है, कुछ मेरा हस्बैंड का दवाई है, कुछ मेरा दवाई है। तो जो मुझे Fridge के ऊपर चाहिए मैं फिर से रखूँगी और जो मुझे लगेगा कि एक्स्ट्रा है या ख़राब हो गया है या तो एक्सपायर्ड है, वो सारे चीज़ को मैं बाद में डस्टबिन में डाल दूँगी और मैं बाद में सेग्रीगेट करूँगी। इसके बाद Fridge के अंदर में भी जो सामान है मैं वो भी Fridge से निकाल लूँगी। Fridge को निकालने के बाद मैं Fridge का जो ये ड्रॉयर्स है इसको भी मैं अलग से रख दूँगी, क्योंकि आज मुझे Fridge का ड्रॉयर से लेके स्लेब से लेके सब कुछ को अच्छे से क्लीन करना है। इसको जैसे मैंने ड्रॉयर्स को स्लेब्स को हटा लिया, उसके बाद Fridge में आपको जो लूज डर्ट दिख रहा है, जो जैसे कि जो सब्जियां है उसको मैंने क्या किया ना, एक छोटे से बाटी में रख लिया। इसको मैं खाऊंगी नहीं, फॉर योर इन्फॉर्मेशन, इसको मैं भी फेंकूंगी, बट कचरा पूरा घर में ना फैल जाए इसके लिए मैं एक जगह कर करके रख रही हूँ। इसके बाद सबसे पहले मैं जो Fridge का ये रबर होता है, रबर का अंदर कॉर्नर में बहुत ज़्यादा गंदगी होता है, सबसे पहले मैं डस्टिंग ये रबर को ही करूँगी। रबर को डस्टिंग करने के लिए आप ब्रश का यूज़ कर सकते हैं या मिनी वैक्यूम क्लीनर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे आपको कितना क्लीन होगा मैं इसका गारंटी नहीं ले सकती हूँ। Fridge का रबर क्लीन करने के बाद मैं सबसे पहले करूँगी Fridge का पूरे बाहर का सरफेस को, Fridge का अंदर के सरफेस को, इवन Fridge का ऊपर के सारे सरफेस को मैं डस्टिंग करूँगी। जो भी लूज डर्ट है मुझे पहले उसको निकाल लेना बहुत ज़रूरी, नहीं तो क्या होगा जब मैं इसको क्लीनिंग करूँगी उस टाइम पे यही गंदगी मेरा और गंदगी मचाएगा और सही से क्लीन या स्क्रबिंग नहीं हो पाएगा। Fridge को डस्टिंग करने के लिए हमेशा ही माइक्रोफाइबर क्लोथ या तो कॉटन का क्लोथ का यूज़ करिएगा, जो कि क्लीन एंड ड्राई होना चाहिए, तभी डस्टिंग का काम सही से होगा। अब टाइम है Fridge का बाहर का सरफेस को क्लीन करने के लिए। गाइस, Fridge का बाहर का सरफेस को क्लीन करने के लिए आप ऑल पर्पस क्लीनर का यूज़ कर सकते हैं, जो आपका Fridge का बाहर का सरफेस को बहुत इजीली क्लीन कर देगा। अभी मैं यहाँ पे स्प्रे करके क्लीनर को अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। Fridge के बाहर क्लीनर को अप्लाई करने के लिए आप किसी भी टाइप का स्क्रॉच बाइट का यूज़ कर सकते हैं। कंडीशन बस इतना है कि वो स्क्रॉच बाइट थोड़ा सॉफ्ट हो ताकि आपका Fridge के ऊपर स्क्रबिंग का स्पॉट ना पड़े। अब गाइस मेरा Fridge का साइड वाले ये सरफेस में आप देख सकते हैं मार्कर का स्पॉट है, तो इस केस में मैं अगर ऑल पर्पस क्लीनर से ज़्यादा स्क्रब करूँगी तो ये ना स्पॉट रिमूव नहीं होगा। लेकिन अगर आपके पास थिनर अवेलेबल हो तो थिनर से अगर आप इसको स्प्रे करने के बाद हल्के से स्क्रब करिएगा तो स्पॉट रिमूव हो जाएगा। मेरे पास थिनर नहीं था तो मैंने अभी फ़िलहाल ये सरफेस को छोड़ ही दिया है। और आप देख सकते हैं जो मेटलिक सरफेस है उसमें आपका अगर कोई भी स्पॉट है ये आपका ऑल पर्पस क्लीनर से भी हट जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं मेरा मेटलिक सरफेस में भी ये मार्कर का स्पॉट था तो वो स्पॉट हट गया है। अब गाइस Fridge का दूसरे साइड को भी हम लोग ऐसे ही इसी तरीके से क्लीन कर लेंगे। आपको ये Fridge के ऊपर एक लेवल दिख रहा होगा। जब हमने ऑनलाइन बिजनेस नया नया स्टार्ट किया था और फर्स्ट ऑर्डर आया था तब हमने लेवल को यहाँ पे चिपका दिया था। बोले थे जब हमारा बिजनेस रनिंग हो जाएगा तो ये लेवल को हम लोग हटा देंगे, क्योंकि अब ऑलमोस्ट हमारा ऑनलाइन बिजनेस ठीक ठाक जा रहा है तो लेवल को हटाने का टाइम आ गया था। तो ये लेवल भी आपको ऑल पर्पस क्लीनर से हट जाएगा। तो गाइस अगर आप सोच रहे हैं कि मैं यहाँ पे कौन सा ऑल पर्पस क्लीनर यूज़ कर रही हूँ अपने Fridge को Deep Clean करने के लिए, तो मैं बता दूँ मैं किट्रिक के टू क्लीनर का यूज़ कर रही हूँ, जिसको आपको 50 एम एल लेना है एक लीटर पानी में, उसके बाद अच्छे से मिक्स करके आप स्प्रे करके यूज़ कर सकते हैं। गाइस किट्रिक के टू क्लीनर को आप ऑलमोस्ट अपने घर के हर एक चीज़ को क्लीन करने के पर्पज़ यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऑल पर्पज़ क्लीनर है, साथ ही साथ वो हर्बल भी है, मतलब सेफ भी है और कोई भी इरिटेशन नहीं है। बिना ग्लव्स का यूज़ कर रही हूँ लेकिन थोड़ा भी इरिटेट नहीं कर रहा है। अब टाइम है Fridge का अंदर को क्लीन करने का, तो सबसे पहले मैं आइस जोन से स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि मैं पूरा Fridge को पहले ही डस्टिंग कर चुकी हूँ तो मुझे यहाँ पे डस्टिंग करने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं क्लीनर को अच्छे से स्प्रे करूँगी, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, दो बार स्प्रे करूँगी और उसके बाद सॉफ्ट स्क्रॉच बाइट से मैं स्क्रबिंग कर दूँगी। आपको भी यही याद रखना है, जब भी आप क्लीनर को Fridge में अप्लाई करें, क्लीन करने के पर्पज़ आपको बहुत ज़्यादा क्लीनर को स्प्रे नहीं करना है, एक से दो बार आपको स्प्रे करना है, उसके बाद आपको स्क्रबर के थ्रू स्क्रबिंग कर लेना है। वो भी बहुत ज़ोरों से नहीं करना है, हल्के हाथों से थोड़ा समय लेके करना है। और Fridge का सारा साइड को क्लीन करने के लिए हमेशा ब्रश का यूज़ करें, जो ब्रश सॉफ्ट एंड यूज्ड हो, जिससे आपका Fridge का हर एक कोना भी क्लीन हो जाए और स्क्रबिंग का स्पॉट भी ना पड़े।
और गाइज मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे और ऐड करना चाहूँगी, जब भी आप Fridge को क्लीन करना स्टार्ट करें हमेशा ऊपर से ही क्लीन करना स्टार्ट करें। आपने देखा होगा सबसे पहले मैंने Fridge का ऊपर डस्टिंग कर लिया था, उसके बाद मैंने Fridge का ऊपर पहले स्क्रबिंग किया। पता है क्यों? क्योंकि Fridge के ऊपर स्क्रबिंग करने के बाद अगर क्लीनर इधर उधर स्प्रेड भी करता है तो उसी क्लीनर से मैं पूरा Fridge का बाहर का सरफेस को क्लीन कर लूँगी। मुझे एक जगह को बार बार क्लीन करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। गाइस आप देख पा रहे होंगे कि मैं Fridge के अंदर को भी थोड़ा बहुत स्क्रबिंग कर रही हूँ, क्योंकि मेरा Fridge का अंदर थोड़ा बहुत सब्जी का स्पॉट हो गया है, वेजिटेबल्स का स्पॉट हो गया है, जो स्पॉट मुझे रिमूव करना है, हल्के हाथों से स्क्रबिंग इसी पर्पज से मैं कर रही हूँ। लेकिन अगर आपका Fridge में बहुत ज़्यादा स्पॉट नहीं है तो उस केस में आप क्लीनर को स्प्रे करके माइक्रोफाइबर क्लोथ से अगर वाइप कर देते हैं तब भी आपका Fridge हंड्रेड परसेंट क्लीन हो जाएगा, आपको स्क्रबिंग करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आपका Fridge में ऐसा स्पॉट है तभी आप स्क्रबिंग का काम करेगा। और अगेन मैं बता रही हूँ, Fridge को स्क्रबिंग के टाइम पे आप सॉफ्ट स्कॉच ब्राइट लीजिएगा और कॉर्नर को क्लीन करने के लिए हमेशा ब्रश को लीजिएगा, because fridge के अंदर बहुत सारा कॉर्नर होता है और सारे कॉर्नर को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। गाइज अगर आपको मेरा ये Fridge cleaning का वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा, because आज के डेट में सबके घर में Fridge है, तो अगर वो ये वीडियो देखेंगे तो उनको पता चलेगा कि Fridge को कैसे स्टेप बाय स्टेप क्लीन करने से रिजल्ट भी हंड्रेड परसेंट आता है और Fridge भी कम समय में बहुत सही से साफ हो जाता है। और मुझे जहाँ तक लगता है लाइफ में सबसे ज़्यादा वैल्यू अगर किसी चीज़ का है वो समय का है, तो समय को तो बचाने का हमेशा कोशिश करना चाहिए। अगेन मैं सेम प्रोसेस से Fridge का बाहर का सरफेस में भी क्लीनर को स्प्रे करके हल्के हाथों से स्क्रबिंग करके छोड़ दे रही हूँ। आपने देखा होगा ये पूरे क्लीनिंग प्रोसेस में कि मैं क्लीनर को स्प्रे कर रही हूँ, स्क्रब कर रही हूँ, लेकिन मैं वाइप नहीं कर रही हूँ। मैं वाइप एकदम एंड में करूँगी, वो भी मैं आपको एक नया प्रोसेस दिखाऊंगी क्लीनर का वाइप करने का, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि ये Fridge cleaning का हर एक स्टेप का वीडियो बहुत यूज़फुल है। और अगर आप ये वीडियो देखने के बाद अपने घर में अगर आप किसी भी टाइप के कोई भी ब्रांड का Fridge को अगर आप क्लीन करते हैं तो मैं बता सकती हूँ गारंटी के साथ हंड्रेड परसेंट आपका Fridge क्लीन होगा, उसमें कोई बैक्टीरिया कोई जर्म्स नहीं रहेगा। गाइज आप देख रहे होंगे कि ये Fridge को क्लीन करने के लिए मैं कभी ब्रश का यूज़ कर रही हूँ, कभी स्क्रबर का यूज़ कर रही हूँ, कभी मैं माइक्रोफाइबर क्लोथ का यूज़ कर रही हूँ, तो कभी मैं क्लीनर का यूज़ कर रही हूँ। तो गाइज जब भी आप अपने Fridge को क्लीन करने बैठे, स्पेशली ये चार पांच चीज़ें हमेशा अपने साथ रखें, जैसे कि दो माइक्रोफाइबर, एक या दो टूथब्रश जो कि सॉफ्ट होना चाहिए, एक या दो स्क्रबर और साथ ही साथ क्लीनर के साथ थोड़ा बहुत एक बाउल में पानी। इसके बाद अब मेरा Fridge ऑलमोस्ट क्लीन हो गया है, लेकिन मैंने कहीं पे भी Fridge का क्लीनर को तो वाइप किया ही नहीं है। अब मैं वाइप कैसे करूँगी? Fridge का बाहर का सारे सरफेस में वाइप करने के टाइम में भी मैं एक एक बार क्लीनर को स्प्रे करूँगी, फिर माइक्रोफाइबर क्लॉथ से वाइप करूँगी। Fridge का अंदर मैं ऐसे नॉर्मली माइक्रोफाइबर क्लॉथ से वाइप करूँगी। अगर मुझे दिखा कहीं पे गंदगी है तो मैं क्लीनर को अगेन स्प्रे करूँगी और वाइप करूँगी। इससे क्या होगा ना कि अगर आपका Fridge में कोई जगह में गंदगी रह भी गया हो तो सेकेंड टाइम जब आप क्लीनर को स्प्रे करके वाइप करिएगा तो पहले का गंदगी तो निकलेगा ही, साथ ही साथ जो थोड़ा बहुत बच गया था अब आपका वो भी निकल जाएगा। तो क्या यही प्रोसेस रहेगा? अब हम लोग इंडियन हैं, हम लोग क्लीनर को वाइप करने के बाद हमारा मन नहीं मानता है। नॉर्मली इंडिया के बाहर यही क्लीनिंग प्रोसेस को फॉलो होता है, क्लीनर को स्प्रे करना, अगर ज़रूरत पड़े स्क्रबिंग, अगर ज़रूरत नहीं है तो क्लीनर को माइक्रोफाइबर क्लोथ से, जो माइक्रोफाइबर क्लोथ ड्राई होता है उससे वाइप कर लो, दे आर सेटिस्फाई. लेकिन हम में आ रहा मन नहीं मानता, इवन मेरा भी मन नहीं मानता है। तो उस केस में मैं एक छोटा सा जुगाड़ कर लेती हूँ। क्या, अगेन दूसरा एक माइक्रोफाइबर क्लोथ को पानी में लूक वार्म वाटर में गीला कर लेती हूँ और उसके बाद मैं पूरा Fridge में अच्छे से वाइप करती हूँ। और वाइप करने के बाद मुझे सेटिस्फेक्शन आ जाता है कि मेरा Fridge हो गया है क्लीन। और आपको भी लगेगा इसके बाद आपका Fridge हंड्रेड परसेंट क्लीन हो जाएगा, मेरा ये मानना है। जैसे ही आपका ये पूरा Fridge को तीसरे बार माइक्रोफाइबर क्लोथ से वाइप करना हो जाए और आपको लगे कि आपका Fridge अब क्लीन है, रेडी है, तो अब आपको क्या करना है, Fridge को अगेन आपको जो भी स्लिप्स हम निकाले थे, जो भी आपने ड्रॉयर निकाले थे, अब आपको क्या करना है, उसको फिक्स करना। गाइस इवन अगर आप चाहें तो Fridge को ऑल पर्पस क्लीनर से नहीं क्लीन करके आप बेकिंग सोडा या तो विनेगर या तो डिश वॉशिंग लिक्विड से भी आप क्लीन कर सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आप बेकिंग सोडा या विनेगर यूज़ करें, बट डिश वॉशिंग लिक्विड का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करिएगा क्योंकि आप पानी से Fridge को वॉश नहीं कर सकते हैं। तो वो चीज़ आप देख लीजिए, या अगर आप डिश वॉशिंग लिक्विड का यूज़ करते हैं तो क्वांटिटी कम लीजिएगा ताकि आपका शोपी जैसा होता है कंडीशन वो आपका Fridge में ना रहे। तो अब मेरा Fridge ऑलमोस्ट हो गया है क्लीन। तो अब है आप लोगों को रिजल्ट दिखाने का टाइम। रिजल्ट दिखाते दिखाते मैं Fridge का सारा ड्रॉयर को, सारा स्लैब को भी फिक्स कर लूँगी। गाइस हो सकता है कि आपका Fridge का ब्रांड दूसरा हो या हो सकता है आपका Fridge का लुक दूसरा हो, लेकिन सेम इसी प्रोसेस से अगर आप अपने घर के Fridge को क्लीन करते हैं तीन से चार महीने में एक बार, तो आपका Fridge में कभी भी कोई भी बैक्टीरिया, जाम्स कुछ भी नहीं होगा। और साथ ही साथ महीने में एक बार आपको टचअप क्लीनिंग ज़रूर कर लेना है।
आपने वीडियो का स्टार्टिंग में देखा होगा कि मेरा Fridge में कितना सारा स्पॉट हो गया था, लेकिन अभी आपको मेरा Fridge में सिर्फ वो एक मार्कर का स्पॉट के सिवा कोई स्पॉट नहीं दिख रहा होगा। जो मैंने आपको बता दिया है कि आप चाहे तो उसको थिनर से क्लीन कर सकते हैं। मैं भी करूँगी, आप लोगों को दिखाऊंगी भी बहुत जल्द वो मार्कर का स्पॉट को क्लीन करके। गाइस अब आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मेरे क्लीनिंग के चैनल पे आपको ऑलमोस्ट सारे टॉपिक पे क्लीनिंग वीडियो मिल जाएगा, और साथ ही साथ वो भी most easy and simple process में, और जो इवन आपका क्लीनिंग का टाइम को भी बहुत कम कर देगा। इसके बाद आप थोड़ा सा इंजॉय, थोड़ा सा आप अपने लाइफ को जी सकते हैं। बिकॉज़ बेशक किसी को ये लगता हो कि घर में के काम में क्या रखा है, लेकिन इसमें कुछ रखा हो या ना रखा हो, एक लेडीज़ का पूरा दिन का समय चला जाता है सिर्फ घर का काम करते करते। तो मैं चाहती हूँ कि आप भी अपने लाइफ को थोड़ा सा जिए, तो आपका भी क्लीनिंग प्रोसेस अगर थोड़ा सा इम्प्रूव होगा तो आपका बहुत सारा टाइम बचेगा और आप अपने लाइफ को भी बेहतर तरीके से जी सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा गाइस कमेंट करिएगा। Thank you so much guys.